सिकंदा शित्र में अपार्टमेंट की आठवी मंजिल से अद्वक्ता सुनिल शर्मा की मौत के बाद परिवार को नया दिलाने के लिए वकील लाम बंध है सिकंद्रा के मंगलम आधार अपार्टमेंट में रहने वाले आगरबार एसोचियेशन के पूरवध्यक्ष सुनिल शर्मा की पुलिस दविश के दौरान संदिग्द परिस्तितियों में आठवी मंजिल से गिर कर मौत हो गई थी इस प्रक्रण में एसो नियो आगरा और चौकी इंचार्च को निलंबित कर दस पुलिस कर्मियों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया इसके बाद दिवानी के अधिवक्ता आंदोलन रथ है वकीलों ने एक स्वर में आंदोलन जारी रख पीड़ित परिवार को नियाए दिलाने पर जोर दिया है आगे चलता रहेगा और हमें कई जिलों से समर्थन मिल रहा है फिरोजाबाद से आई अधिवक्ता साथियों का भी हमें समर्थन मिला है मतुरा से भी मिला है हमारी यागरा की सभी तैसीलों से हमें समर्थन मिला है और हमारे जो कमेटी का आज गठन हो गया है आंदोलन की त चुरू से ही 24 घंटे में कारेवाही का आशवाशन देते चले आ रही है। वकीलों का कहना है कि अधिवक्ता सुनील शर्मा की मौत को आज 7 दिन बीच चुके हैं। लेकिन पोलिस की 24 घंटे की समय अवधी पूरी नहीं हो पा रही है। दिवारी परिसत में गुरुवार को कई बार के पदादिकारियों की बैटक हुई। इसमें साथ सदस्य समीती बनाकर आंदोलन जारी रखने का निर्ने लिया गया। अधिवक्ता सुनील शर्मा की मौत के बाद चल रहे आंदोलन में फिरोजबाद के अलावा असपास के जनपदों के अधिवक्ता भी समर्थन देने देवानी पहुच रहे है। देवानी पहुचे फिरोजबाद के वकीलों का कहना है कि फिरोजबाद में भी वकीलों ने हर्ताल रखकर समर्थन किया है। अधिवक्ता दोशी पुलिस कर्मियों की गरफतारी मृत्तक सुनील शर्मा के परिवार को एक करोड रुपे और सीवी आई मांग पर अड़े हुए है। वकीलों का कहना है कि पुलिस कर्मियों पर दर्ज मुकदमे की जाच पुलिस निश्पक्ष नहीं करेगी। इस वज़ा से सीवी आई से जाच कराय जाने की मांग उठ रही है। शुक्रवार शनीवार और अविवार को अवकाश होने के कारण अवसोमवार को बनाई गई साथ सदस्य समीती के दिशा निर्देश पर आंदोलन किया जाएगा। है है है